हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सभी? उम्मीद करती हूँ आप सभी अच्छे से हैं और आपकी पढ़ाई अच्छी तरह चल रही है। माय डियर स्टूडेंट्स, पिछले कुछ वीडियोस में हमने देखा कि भाषा अधिग्रहण और भाषा अर्जन का कार्य किस तरह किसी भी कक्षा में संपादित होता है। आज हम भाषा अधिग्रहण और भाषा अर्जन से संबंधित एक और मुख्य मुद्दा जो है कि किसी भाषा को अर्जन और अधिगम को संपादित करने के लिए कौन से मुख्य कारक हो सकते हैं जो उसके सहायक हो सकते हैं, इसकी हम चर्चा करेंगे। हम जानेंगे कि किसी भी भाषा अधिग्रहण और अर्जन में वो कौन से ऐसे कारक हैं। तो सबसे पहले कारक भाषा समृद्ध कक्षा कक्ष की हम चर्चा करेंगे। यदि कोई भी क्लास, कोई भी कक्षा यदि भाषा से समृद्ध है, सजी हुई है और विभिन्न कारकों से अच्छी तरह से परिदृश्य हो रहे हैं विभिन्न कार्य कारक, तो ऐसे में जितने भी बच्चे हैं उनको किसी भी क्लास को समझने में, किसी भी शिक्षण अधिग्रहण को लेने में काफ़ी सहायता मिलती है। तो आइए हम चर्चा करते हैं कि किसी भी भाषा समृद्ध कक्षा कक्ष को हम किस तरह से बना सकते हैं, उसे सुनियोजित कर सकते हैं। अपनी कक्षा में एक आकर्षक रीडिंग कॉर्नर बनाना। भाषा समृद्ध कक्षा की सबसे पहली जो अवस्था हो सकती है या जो सबसे पहली जो एक आसान क्रिया हो सकती होती है, अपनी कक्षा में एक आकर्षक रीडिंग कॉर्नर बनाना, जो किसी भी शिक्षक के लिए बहुत ही आसान हो सकता है। स्कूल की पाठ्य पुस्तकों की पूरक बन सकने वाली पठन सामग्री ढूंढना कठिन हो सकता है, फिर भी आप चाहेंगे कि हो सके तो जितनी आप उपलब्ध करा पाएँ, जिन्हें आपके छात्र पढ़ना चाहेंगे वह आप कर सकते हैं। कई कई शिक्षकों के विचार जो प्राप्त हुए हैं, उन विचारों को जितने भी विशेषज्ञों ने अपने इस आर्टिकल में रखा है और किस तरह से ये शिक्षण अधिगम में सहायक हो सकते हैं, यहाँ इसकी भी चर्चा की गई है। तो क्लास में अब आप अपने क्लास में एक आकर्षक रीडिंग कॉर्नर किस तरह से बना सकते हैं, इसकी कुछ आपको मार्गदर्शन प्रदान किए गए हैं, कुछ बातें बताई गई हैं, जिनमें है कि रंगीन पत्रिकाओं से उपयुक्त टेक्स्ट काटें और उन्हें पुस्तकों या चार्ट पर चिपकाएं।
जहाँ उपयुक्त हो वहाँ अभिभावकों, समुदाय के सदस्यों या स्कूल आने वाले मेहमानों से पुस्तकें और पत्रिकाएँ दान में मांगें। रूम टू रीड और प्रथम जैसे एनजीओ से संपर्क करें और दान में किताबें मांगें। पुस्तकें खरीदने के लिए अपने टीएलएम टीचिंग लर्निंग मटेरियल भत्ते का उपयोग करें, यदि यह आपको मिलता है तो। अब इस बारे में सोचें कि आप किस तरह एक प्रेरणादायक पठन परिवेश तैयार कर सकते हैं। यहाँ आपके लिए कुछ शुरुआती विचार दिए गए हैं, जिनमें पहला है पठन संसाधन एकत्र करना। यथासंभव अधिकाधिक पठन सामग्री इकट्ठा करें ताकि आपका संग्रह धीरे-धीरे बदलता और बढ़ता रहे। सुनिश्चित करें कि आपका संग्रह पठन क्षमता के विभिन्न स्तरों को आकर्षित करता हो। उपलब्ध पुस्तकों में विभिन्न विषय शामिल करें, जैसे कहानियों की किताबें, खेलों, प्रकृति, वस्तुएँ बनाने आदि के बारे में तथ्यात्मक पुस्तकें, शब्दकोश और एटलस, कविताएँ, चुटकुलों और पहेलियों की किताबें। यदि संभव हो तो आपके छात्रों की घर की भाषाओं में पुस्तकें। अपने संग्रह में जोड़ने के लिए अखबार, पत्रिकाएँ और कॉमिक्स इकट्ठा करें। आपके छात्रों को अपने समुदायों से उपयुक्त पठन सामग्रियाँ ढूँढने के लिए प्रेरित भी करें। पुस्तकें बनाना। आपके छात्र अपनी खुद की कविताओं या लघु कथाओं वाली पुस्तक बना सकते हैं। उनके पाठ जिन विषयों पर आधारित हैं, वे उनके विषय में कोई पुस्तक विकसित कर सकते हैं अथवा उन पर आधारित लघु नाटिका लिख सकते हैं। वे अपनी पुस्तक के लिए एक कवर डिज़ाइन कर सकते हैं जो दूसरों को उस पुस्तक को पढ़ने के लिए आकर्षित करे। विशेष प्रदर्शन का सहारा लिया जा सकता है। किसी भी को भाषा समृद्ध बनाने के लिए कौन-कौन से कारकों का प्रयोग किया जा सकता है, हम यहाँ उसकी चर्चा कर रहे हैं, जिसमें एक है विशेष प्रदर्शन। किसी विशेष थीम, उदाहरण के लिए पानी या कुछ परिवहन पर आधारित प्रदर्शन रखने से जिज्ञासा और चर्चा को प्रोत्साहन मिलता है।
और यह छात्रों को स्वयं जानकारी हासिल करने को प्रेरित करने का एक अच्छा तरीका है। पुस्तक प्रदर्शन डिस्प्ले के साथ साथ पोस्टर, चित्र और फोटो भी दीवार पर लगाए जा सकते हैं। छात्रों की रुचि बनाए रखने के लिए नियमित रूप से वॉल डिस्प्ले को बदलते रहने की कोशिश करें और इनमें ऐसी सामग्रियों को शामिल करें जो उन्होंने खुद तैयार की हों। अर्थात बच्चों द्वारा तैयार की गई सामग्रियों को अपने वॉल डिस्प्ले में, दीवार में प्रदर्शित करें। आपके पास जो पठन सामग्री उपलब्ध है, यदि आप उनके बारे में अच्छी तरह जानते हैं तो आप अपने अपने छात्रों का मार्गदर्शन करके उन्हें यह बता सकते हैं कि इनमें से किस सामग्री में उन्हें अपनी जिज्ञासाओं के उत्तर मिलेंगे। एक रीडिंग कॉर्नर बनाना। किसी भी क्लास में भाषा को समृद्ध करने के लिए आप एक रीडिंग कॉर्नर बना सकते हैं, एक ऐसा कोना जहां पठन आसानी से किया जा सके। अपनी कक्षा या सम, सम स्कूल में एक पठन क्षेत्र या रीडिंग कॉर्नर बनाने के लिए किसी स्थान की पहचान करें। यहाँ एक बड़ा साइन बोर्ड लगाएं ताकि इसका उद्देश्य स्पष्ट हो सके। अपने छात्रों के पढ़ने के लिए एक आकर्षक और आरामदायक स्थान बनाएं। एक चटाई बिछाएं या संभव हो तो कुर्सियां रखें। पूछें कि क्या इकट्ठा की गई पठन सामग्री की देखभाल करने और इनका रिकॉर्ड रखने के लिए कोई छात्र लाइब्रेरियन के रूप में मदद करना चाहता है। यहाँ आप स्टूडेंट के अंदर में नेतृत्व की क्षमता बना सकते हैं, उनमें से किसी एक को लाइब्रेरियन का दर्जा भी दे सकते हैं, लाइब्रेरियन की जिम्मेदारी भी सौंप सकते हैं। पठन सामग्री चाहे दरवाजे दराजों में रखी हो या बक्सों में, लेकिन यह सुनिश्चित करें कि वे हर दिन प्रदर्शित की जाएं ताकि छात्र उन तक आसानी से पहुंच सकें। नियमित रूप से अलग-अलग छात्रों को उन्हें बाहर निकालने और ठीक ढंग से रखने के काम के लिए आमंत्रित करें। छात्रों को प्रोत्साहित करें कि वे खराब या फटी किताबों की मरम्मत करने में आपकी मदद करें। आपके छात्रों की सहभागिता जितनी ज़्यादा होगी, उतनी ही ज़्यादा वे इस स्थान की और पढ़ने में इसके काम की जिम्मेदारी लेंगे। तो आज हम रीडिंग कॉर्नर तक ही पढ़ेंगे कि किस तरह से एक रीडिंग कॉर्नर बनाया जाए किसी भी कक्षा की भाषा को समृद्ध बनाने के लिए।
तो आज मैं यहाँ तक ही पढ़ाऊँगी। इसके अगले क्लास में मैं इसके आगे और कुछ कारकों की चर्चा करूँगी जो किसी भी कक्षा की भाषा समृद्धि को संवर्धन में सहायक होते हैं, क्योंकि भाषा समृद्ध कक्षा कक्ष भाषा अधिग्रहण और भाषा अर्जन के लिए बेहद महत्वपूर्ण होता है। तो शुक्रिया बच्चों, आपका मंगलमय हो।